Welcome to government jobs for you YouTube channel. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले में ई सी एच एस शिमला में क्लर्क, ड्राइवर, मेडिकल ऑफिसर तथा अन्य पदों पर होने वाली भर्ती के बारे में। आपने अगर अभी तक government jobs for you YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप रेगुलरली अपडेटेड रहना चाहते हैं सरकारी और प्राइवेट नौकरियों के साथ, तो जल्दी से government jobs for you YouTube channel के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज बात करते हैं टोटल वैकेंसीज की। तो टोटल वैकेंसीज यहाँ पर है पाँच। इसके लिए अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं और अगर आप आम नागरिक हैं तो आप दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, मतलब कि वैकेंसी दोनों के लिए है, एक्स सर्विसमैन के लिए भी है और आम नागरिक के लिए भी है। टोटल वैकेंसी यहाँ पर है फाइव, जिसमें क्लर्क का एक पद भरा जाएगा। अगर बात की जाए क्लर्क की क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर आप बारहवीं पास होने चाहिए और सैलरी यहाँ पर रहेगी उन्नीस हज़ार सात सौ रुपये। साथ में यहाँ पर आपकी मैक्सिमम एज रहेगी फिफ्टी फाइव ईयर्स अगर आप है सिविलियन, मतलब कि आम नागरिक, और अगर आप है एक्स सर्विसमैन तो आपकी यहाँ पर अपर एज रहेगी फिफ्टी थ्री। बात करते हैं सेकंड रिक्रूटमेंट की, जो कि है ड्राइवर की पोस्ट के लिए। ड्राइवर की यहाँ पर एक पोस्ट है, इसके लिए आप आठवीं पास होने चाहिए, साथ में आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और पाँच साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। सैलरी यहाँ पर सेम रहेगी उन्नीस हज़ार सात सौ रुपये। मैक्सिमम एज यहाँ पर रहने वाली है सिविलियन के लिए, मतलब कि आम नागरिक के लिए पचपन साल, और अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपकी यहाँ पर मैक्सिमम एज रहेगी फिफ्टी थ्री। अब बात करते हैं मेडिकल ऑफिसर की। मेडिकल ऑफिसर का यहाँ पर एक पद भरा जाएगा, इसके लिए आपकी योग्यता एम बी बी एस होनी चाहिए और यहाँ पर आपकी सैलरी रहेगी seventy five thousand per month. Maximum age रहेगी यहाँ पर सिक्सटी फाइव ईयर्स। और बात यहाँ पर करें मेडिकल स्पेशलिस्ट की, तो यहाँ पर एक पद भरा जाएगा, क्वालिफिकेशन एम डी एम एस आप होने चाहिए। Salary eighty seven thousand per month रहेगी आपकी first year and second year आपकी सैलरी यहाँ पर रहने वाली है एक लाख के आसपास। मैक्सिमम एज यहाँ पर रहने वाली है सिक्सटी फाइव ईयर्स। और अगर बात यहाँ पर की जाए आई ओ आई सी की पोस्ट के लिए, तो यहाँ पर एक पद भरा जाएगा, इसके लिए आप ग्रेजुएट होने चाहिए, सैलरी रहेगी सेवेंटी थाउजेंड पर मंथ, साथ में आपका जो मैक्सिमम एज रहेगा वो रहेगा सिक्सटी फाइव ईयर्स। साथ में अगर आपका अपना कोई यूट्यूब चैनल है, अपना इंस्टीट्यूशन है, कोचिंग सेंटर है या अपना कोई स्कूल है, तो आप अपने प्रोडक्ट सर्विस की ब्रांडिंग कर सकते हैं हमारे चैनल के माध्यम से। आप हम अपना एडवर्टाइजमेंट चला सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, हमारी वेबसाइट पर। इसके लिए आप हमें मेल कर सकते हैं, हमारा email ID आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अब बात करते हैं इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की, जो कि है इस न्यूज़ की सत्यता के बारे में जानते हैं। तो आप ये देख सकते हैं न्यूज़ कटिंग आज दैनिक सॉरी आपका जो दिव्य हिमाचल था वहाँ पर आपको ये न्यूज़ कटिंग मिल जाएगी, जहाँ पर साफ साफ लिखा है कि station headquarter Shimla invites application from ex serviceman and civilian candidates. ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पर जो वैकेंसी भी शो कर रही है। और अगर बात की जाए यहाँ पर इसका Application form और इसका ऑफिशियल कॉल नंबर, तो यहाँ पर इनका जो नंबर है zero one double seven two six five one three seven two. आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। ये नंबर है स्टेशन हेडक्वार्टर शिमला का, इस पर कॉल करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। और अगर बात यहाँ पर की जाए लास्ट डेट की, तो लास्ट डेट एप्लीकेशन की रहेगी चौदह जून दो हज़ार मतलब कि 14 जून 2019 से पहले पहले आपको आवेदन करना कंपलसरी है। और अगर बात की जाए कि आपको क्या क्या अटैच करना है अपने Application form के साथ, आपका यहाँ पर रहेगा आपका टेंथ का सर्टिफिकेट, साथ में डिग्री डिप्लोमा और साथ में आपका एक्सपीरियंस अगर है तो वो डाल दीजिएगा। अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो कॉपी ऑफ पीपीओ, और अगर आपके साथ में यहाँ पर जो भी रहते हैं रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स आप उनको अटैच कर सकते हैं। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आपका यहाँ पर अगर आप एक्स सर्विस मैन हो तो copy of discharge book and character certificate आपका ये रहने वाला है। एप्लीकेशन विद इनकम्प्लीट, आपका अगर इनकम्प्लीट रहता है तो आपका जो यहाँ पर जो इंटरव्यू होगा, आपका साक्षात्कार होगा, वो रद्द माना जाएगा। तो यहाँ पर आपका कोई टीए या डीए नहीं दिया जाएगा। अब बात करते हैं कि आपका इंटरव्यू कब होगा। आपका इंटरव्यू होगा स्टेशन हेडक्वार्टर शिमला में सुबह 10 बजे 20 जून 2019 को। आप डेट्स को नोट कर लीजिएगा। आपका इंटरव्यू होगा 20 जून 2019 को। Application form को जमा करने की जो लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी 14 जून 2019। तो आपको 14 जून को तक अप्लाई करना है और 20 जून को आपका इंटरव्यू होगा। यहाँ पर आपको कोई टी ए डी ए नहीं मिलेगा। इसका Application form डाउनलोड करना होगा तो link given in the description, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। साथ में आपको डिस्क्रिप्शन में हमारा email ID मिल जाएगा। अगर आपको अपने स्कूल, अपना कॉलेज, अपना इंस्टीट्यूशन, कोचिंग सेंटर, अपना यूट्यूब चैनल या अपना कोई अपना कोई भी बिजनेस है, आपको चाहते हैं कि उसको प्रमोट करना है हिमाचल के या हिमाचल के बाहर लोगों तक, लाखों लोगों तक पहुँचाना है हमारी वेबसाइट के माध्यम से, और तीस हज़ार ज़्यादा तीस हज़ार से ज़्यादा जो हमारे सब्सक्राइबर है आप वहाँ तक भी पहुँचा सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।